हाय दोस्तों, साई इज़ here. आज के इस वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं Android 11 Pixel Experience Plus unofficial build का हमारे Asus Zenfone Max Pro M1 device पे। अब इस रोम को जो है मैंने अलग-अलग कर्नल पे टेस्ट किया है, तो सारी चीज़ें मैं यहाँ पर आपको डिटेल में बताने वाला हूँ। क्या परफॉर्मेंस रहेगा, क्या बैटरी बैकअप रहेगा, Installation प्रोसेस कैसी रहेगी, सब चीज़ें डिटेल में कवर करेंगे। लेकिन उससे पहले चैनल पे अगर आप नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, यहाँ पर आपको डेली अपडेट्स मिलेंगी। कोई प्रॉब्लम वगैरह डिस्कस करनी हो तो इंस्टा पे एक मैसेज कर दो, जैसे ही टाइम मिलता है वैसे ही ऑनलाइन आके आपकी पूरी हेल्प करने की कोशिश करूंगा। तो चलिए लेट्स बिगिन। तो सबसे पहले बात करें रोम की, चलते हैं सेटिंग्स में, बात करते हैं अबाउट सेक्शन की। तो रोम जो है ना एंड्रॉइड 11 पे रन कर रहा है, दिसंबर 2021 का सिक्योरिटी पैच देखने को मिलता है और जो कर्नल है वो पफ प्लस का कर्नल यहाँ पे देखने को मिलता है, ठीक है। हालांकि मैंने चेंज कर रखा है उसको, बताऊंगा आगे। देन उसके बाद यहाँ पर अगर बात करें सेफ्टी नेट की तो वो बाय डिफॉल्ट पास है और रूट वगैरह करते हो तो उसका सेटअप कर लेना, तो वहाँ पे भी आपका पास हो जाएगा सेफ्टी नेट। और जो जी कैम है बिल्कुल अच्छे से वर्क कर रहा है, लगभग मोस्ट ऑफ द मोड्स बिल्कुल परफेक्टली वर्क कर रही है। यहाँ पे रिकॉर्डिंग हो, कैमरा जो नॉर्मल मोड हो या फिर पोर्ट्रेट हो, सब ठीक है यहाँ पर। देन उसके बाद अगर बात करें सी लिनक्स स्टेटस की तो वो इन्फोर्सिंग रहेगा, चलो अच्छी बात है। देन यहाँ पर गूगल फोटोज़ के बारे में अगर बात करें तो यहाँ पर कोई भी आपको unlimited Google photo storage, original quality वगैरह कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा। मैं आपको चेक करवा देता हूँ फिर भी एक बार, तो वो चीज़ जो है वो यहाँ पर नहीं मिलेगी आपको, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखना है। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो वो चीज़ यहाँ पे देखने को नहीं मिलती है। देन उसके बाद यहाँ पर हम आ जाते हैं बैक और बात करते हैं गूगल फीड के बारे में। तो यहाँ पर गूगल फीड भी काफ़ी स्मूथ चल रहा है जैसे कि आप देख पा रहे हो। और यहाँ पर जो हे गूगल ओके गूगल होता है ना वो भी बहुत अच्छे से वर्क कर रहा है। लेकिन उससे पहले अगर यहाँ पे देखोगे तो रैम मैनेजमेंट जो है ना वो काफ़ी सही लगा है मुझे इस रोम का, बहुत अच्छा रैम मैनेजमेंट है, ठीक है ना, जैसे कि आप देख पा रहे हो। देन अगर यहाँ पर हे गूगल ओके गूगल वगैरह ये सारी चीज़ें बिल्कुल परफेक्टली वर्क कर रही हैं। बस एक बात ध्यान रखना, गूगल ऐप को अपडेट कर लेना, ठीक है। देन कॉलिंग की बात करें तो यहाँ पे कॉल रिकॉर्डिंग का सपोर्ट नहीं देखने को मिलेगा, ओके, कोई मॉड्यूल वगैरह यूज़ में ले सकते हो आप। आ, लेकिन ऐप ओपनिंग के बारे में बात करूँ तो वो काफ़ी अच्छा यहाँ पे देखने को मिलेगा। ऐप ओपनिंग काफ़ी स्मूथ है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर रैम मैनेजमेंट भी काफ़ी सही देखने को मिलता है आपको। तो बाकी चीज़ें बिल्कुल सही है, जैसे कि आप देख पा रहे हो कोई ग्लैग वैग का इशू झंझट वगैरह देखने को नहीं मिलेगा। स्क्रीनशॉट वगैरह आप ले सकते हो। देन अगर आप सिलेक्ट कॉपी वगैरह करना चाहते हो तो वो चीज़ें भी यहाँ पे आप यूज़ में ले सकते हो। बात करें कस्टमाइजेशन के बारे में तो सबसे पहले यहाँ पर हम चलते हैं सेटिंग्स में और स्टार्ट करते हैं नेटवर्क सेक्शन से। तो यहाँ पर जो प्रीफर नेटवर्क है वो लॉक कर सकते हैं, तो बहुत अच्छी बात है, ये बहुत बहुत अच्छी बात है। हर बार पिक्सल एक्सपीरियंस में ये बात मेरे को बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। देन और यहाँ पर अगर ऐप्स के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे डिफ़ॉल्ट लॉन्चर जो है आपको पिक्सल का ही देखने को मिलेगा। डिस्प्ले में आएंगे तो यहाँ पर जो डार्क थीम वगैरह जो है वो यूज़ में ले सकते हैं, नाइट लाइट वगैरह यूज़ कर सकते हैं, इंटेंसिटी सेट कर सकते हैं। देन लाइव डिस्प्ले में आएंगे तो यहाँ पे रीडिंग मोड यूज़ में ले सकते हैं, कलर कैलिब्रेशन वगैरह सेट कर सकते हैं।
देन अगर यहाँ पे नीचे चलेंगे तो स्टाइल एंड वॉलपेपर्स में जो ये कस्टमाइज़ आप कर सकते हो, ठीक है, जो आइकन्स वगैरह होती है उनको कस्टमाइज़ कर सकते हो। देन उसके बाद ग्रिड्स वगैरह सेट कर सकते हो। देन यहाँ पे वॉलपेपर्स भी दिए हैं काफ़ी सारे, वो अपने हिसाब से आप सेट कर पाओगे। Then font size, display size adjust कर सकते हैं। देन यहाँ पे most important double tap to wake और डबल टैप टू स्लीप जो है वो भी परफेक्टली वर्क कर रहा है, मैं आपको चेक करवा दूंगा। लेकिन उससे पहले यहाँ पर एम्बिएंट डिस्प्ले चेक कर लेते हैं एक बार। तो मैं पिकअप मोड ऑन कर दिया हूँ, तो एक बार ओके, एक मिनट, इसको मैं ठीक से करके दिखाता हूँ आपको। वेट वेट ओके, तो जैसे कि आप देख पा रहे हो एम्बिएंट डिस्प्ले यहाँ पे बहुत अच्छे से वर्क कर रहा है, पिकअप मोड वगैरह काफ़ी अच्छे से परफेक्टली वर्किंग में है। देन यहाँ अगर बात करें यहाँ पर जैसे कि मैंने कहा था डबल टैप टू वेक और डबल टैप टू स्लीप, देखिए रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा है, फास्टली वर्क कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। देन उसके बाद बात करें कुछ और ऑप्शंस की, तो यहाँ पर हम आते हैं बैक, चलते हैं साउंड में। तो यहाँ पर जो है आपको कुछ ज़्यादा ऑप्शंस नहीं मिलेंगे साउंड में, नॉर्मली है, यहाँ पे अडेप्टिव साउंड वगैरह कुछ देखने को नहीं मिलता है, तो ये नॉर्मल ऑप्शंस देखने को मिलेगी, ठीक है। यहाँ पर अगर हम चले अब सिक्योरिटी में, तो यहाँ पर फिंगरप्रिंट सेंसर, फेस अनलॉक दोनों चीज़ें काफ़ी मस्त वर्क कर रही हैं, कोई इशू नहीं है उसमें। यहाँ पर अगर हम चले सिस्टम वाले ऑप्शन में, तो यहाँ पे थोड़ा बहुत कस्टमाइजेशन दिखा देता हूँ आपको। जेस्चर्स में आ चुके हैं, यहाँ पर नेविगेशन कीज़ या फिर जेस्चर्स यूज़ में ले सकते हैं। नेविगेशन कीज़ यूज़ करते हो तो उसका इन्वर्ट लेआउट कर सकते हो, कॉम्पैक्ट लेआउट कर सकते हो, ठीक है। देन यहाँ पर एडवांस रिस्टार्ट का ऑप्शन है पावर मेनू में, तो जो कि मेरा पर्सनल फेवरेट है। थ्री फिंगर स्क्रीनशॉट वगैरह ले सकते हैं, बट डिलीट वगैरह नहीं कर सकते हैं, इस बात को ध्यान में रखिए, सिर्फ स्क्रीनशॉट ले सकते हैं वहाँ पे। देन बैक आते हैं, यहाँ पे चलते हैं बटन्स में, तो यहाँ पर जो है एंड कॉल, क्विक टॉर्च देख लेते हैं एक बार। तो क्विक टॉर्च भी काफ़ी अच्छे से वर्क कर रहा है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर अगर हम नीचे चलेंगे तो और भी काफ़ी सारे ऑप्शंस दिए गए हैं, जैसे कि रीओरिएंट का ऑप्शन है, क्लिक टू पार्शियल स्क्रीनशॉट, ये सारी चीज़ें यहाँ पे दिए गए हैं, तो आप चाहो तो यूज़ में ले सकते हो इन सबको। देन उसके बाद हम चले स्टेटस बार में, तो यहाँ पे ट्रैफिक इंडिकेटर का सपोर्ट है, चलो बहुत अच्छी बात है, प्लस एडिशन है इसलिए ये सब कुछ मिल रहा है इसमें। देन यहाँ पर जो है क्लॉक से रिलेटेड ऑप्शंस हैं, जैसे कि ए एम पी एम हो गया, सेकेंड्स हो गया, ठीक है। Then battery style, battery percent, ये चीज़ें एडजस्ट कर सकते हैं, ऑटो ब्राइटनेस का बटन रख सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीज़ें मिल जाती हैं, और रोज़ और कॉलम्स भी आप सेट कर सकते हो, ठीक है। नोटिफिकेशन पैनल में जो रोज़ और कॉलम्स होती है ना, उनको भी सेट कर सकते हो। और नोटिफिकेशन पैनल नॉर्मल है, कुछ इस तरह देखने को मिल जाता है, ठीक है। एंड्रॉइड इलेवन है तो एंड्रॉइड इलेवन जैसे देखने को मिलेगा यहाँ पर आपको। टाइल्स वगैरह काफ़ी सारे हैं, आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हो, यहाँ पर ऐड वगैरह करना हो तो। अब बात करें बैटरी बैकअप और चार्जिंग के बारे में, तो सबसे पहले यहाँ पर बैटरी यूजेस जो है वो चेक करवा देता हूँ। तो मेरा यूजेस जो है वो नॉर्मल है। यहाँ पर जो है मैंने अपने फ़ोन को 50% ब्राइटनेस पे यूज़ किया है, इंटरनेट ऑन था, और यहाँ पर मैंने यूट्यूब वगैरह ज़्यादा चलाया है, इंस्टाग्राम वगैरह चला है बहुत कम है, बट यूट्यूब बहुत ज़्यादा यूज़ किया है।
तो यहाँ पर एक घंटे में कितनी परसेंट बैटरी ड्रेन हुई मैं आपको वो चेक करवा देता हूँ, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पर यूजेस मेरा नॉर्मल था, ठीक है, 50% ब्राइटनेस था फ़ोन का और नॉर्मल यूज़ किया मैंने। तो यहाँ पर जो है कुछ 10% बैटरी ड्रेन हो रही है एक घंटे में। तो यहाँ पर आपको कुछ 10 घंटे का screen on time with uses के साथ मिल जाएगा, काफ़ी अच्छा है, कोई दिक्कत नहीं होगी, आराम से आपको बैटरी बैकअप अच्छी मिल जाएंगी। देन यहाँ पे चार्जिंग स्पीड भी काफ़ी अच्छा है, 1400, 1200, 1500 मिली एम्पियर की स्पीड से फ़ोन चार्ज होता है। बात करें परफॉर्मेंस के बारे में तो सबसे पहले यहाँ पर हम गीक बेंच 5 स्कोर चेक करते हैं। तो यहाँ पर स्कोर जो है सबसे पहले मैं स्टॉक कर्नल पे दिखाता हूँ। तो ये स्कोर स्टॉक कर्नल का है, सिंगल कोर 270, मल्टी कोर 979, ओके कम है काफ़ी। देन अगर उसके बाद बात करें यहाँ पर हम Skywalker Kernel की, ठीक है, तो ये है 314 सिंगल कोर, मल्टी कोर है 1263। Then project Infinita Nebula kernel की तो सिंगल कोर 317, मल्टी कोर 1217 स्कोर है। बात करें सीपीयू थ्रॉटलिंग की तो वो 68% ऑफ इट्स मैक्स परफॉर्मेंस जा रहा है, ठीक है। अब बात करते हैं गेमिंग परफॉर्मेंस की, तो गेमिंग परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है, आराम से आप गेमिंग कर सकते हो, यहाँ पर आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, आप आराम से गेमिंग कर पाओगे। कर्नल कौन सा यूज़ करोगे, यहाँ पर जो कर्नल है वो Skywalker का H M P O C kernel use करना है, ठीक है। लिंक्स वगैरह जो है डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ, वहाँ से डाउनलोड कर लेना। प्रोजेक्ट इन्फिनिटी मत करना यूज़, वहाँ पे थोड़ी दिक्कत हो रही है, लेकिन आप Skywalker Kernel यूज़ में ले लेना, काफ़ी सही आउटपुट आपको देखने को मिल जाएगा बाहर, ठीक है ना। बात करें Installation प्रोसेस की तो सबसे पहले आना है कस्टम रिकवरी में, ठीक है। देन उसके बाद चलना है वाइप सेक्शन पे, यहाँ पे Dalvik cache system vendor data और Firmware सबको टिक करके सिंपली कर देना है वाइप। और जैसे ही ये कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद आना है बैक, इंस्टॉल पे आना है और सबसे पहले Firmware फ्लैश कर देना है, ठीक है। Firmware जो है आप 63 से अबव वाला कोई भी फ्लैश कर सकते हो, मेरा पास 429 पड़ा रहता है इसलिए मैं वो यूज़ करता हूँ, ओके। Firmware जैसे ही फ्लैश होगा उसके बाद बैक आना है और अभी रोम को सिलेक्ट करके फ्लैश कर देना है, ठीक है। तो ये सिलेक्ट किया, स्वाइप किया, फ्लैशिंग प्रोसेस जो है वो स्टार्ट हो चुका है। तो यहाँ पर काफ़ी टाइम लग जाएगा इसको फ्लैश होने में, तो मैं वीडियो को थोड़ा सा फॉरवर्ड कर देता हूँ ताकि आपको जल्दी जल्दी वीडियो दिखा सकूँ। ओके, फ्लैशिंग जो है वो कंप्लीट हो चुका है रोम का। अब बैक आना है, वाइप सेक्शन पे आना है, फॉर्मेट डेटा पे आके यहाँ पे लिखना है वाई ई एस, ठीक है। और उसके बाद राइट बटन पे टिक करोगे तो फॉर्मेट डेटा होगा, उसके बाद रीबूट सिस्टम आप कर सकते हो, फोन थोड़ी देर में चालू हो जाएगा, ठीक है। अगर आप डिक्रिप्टेड यूजर हो तो क्या करोगे, बैक आ जाओ, इंस्टॉल पे आ जाओ और यहाँ पर जो लास्ट फाइल जो होती है मैं हर बार फ्लैश करता हूँ DFE की, उसको फ्लैश करके रीबूट कर देना है। तो ये रही DFE की फाइल, इसको फ्लैश कर दिया मैंने, ठीक है। अब इनक्रिप्ट डिक्रिप्ट क्या होता है इससे रिगार्डिंग वीडियो आई बटन पे मिलेगा, जाके वीडियो देखो, समझो, फिर करो, ठीक है। तो यहाँ पर ये डिक्रिप्टेड वाली फाइल मैंने फ्लैश कर दी क्योंकि मेरा डिवाइस जो है वो डिक्रिप्टेड है। अगर आपका डिवाइस डिक्रिप्टेड नहीं है तो आप फॉर्मेट डेटा करके डायरेक्टली रिबूट कर सकते हो, ओके। ओके, ये जैसे ही कंप्लीट हो जाता है उसके बाद यहाँ पर हमें जो है रीबूट सिस्टम का ऑप्शन आ जाएगा सिंपली, और जैसे ही हम उस पर क्लिक करेंगे तो फ़ोन थोड़ी देर में चालू होगा। तो ये मैंने क्लिक कर दिया, अब फ़ोन जो है थोड़ी देर में चालू हो जाएगा। वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक करके जरूर जाना और इच्छा हो रही होगी तो शेयर भी कर देना। तो बस आज के लिए इतना ही, अगले वीडियो में मिलते हैं। लव यू दोस्तों, गुड बाय, टेक केयर।